तो दोस्तों जो IPO इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए एक और खुशी का मौका है 2022 के अंदर। जी हाँ, एक और खुशी का मौका, एलआईसी का जो IPO है देश का सबसे बड़ा IPO होने वाला है। उसके बाद जो दूसरे नंबर का सबसे बड़ा IPO होगा Reliance Jio का IPO. तो दोस्तों 2022 के अंदर Reliance Jio का भी IPO आ सकता है, ऐसी संभावनाएं लगाई जा रही है और ऐसी न्यूज हमें 2-3 दिन से देखने को मिल रही है। तो दोस्तों अगर Reliance Jio का IPO आता है तो ये हमें लिस्टिंग गेंस तो जबरदस्त देगा ही, और उसके अलावा लॉन्ग टर्म के लिए भी ये IPO बहुत जबरदस्त साबित हो सकता है। और दोस्तों अगर इसमें शेयर होल्डर का कोटा भी हुआ तो मुझे लगता है जिनके पास भी रिलायंस वगैरह के शेयर हैं तो उनको फायदा मिल सकता है। शेयर होल्डर कोटा के अंदर एलिजिबल होने के लिए हम एक शेयर भी लेते हैं तो शेयर होल्डर कोटा के अंदर एलिजिबल हो जाते हैं। बाकी अभी इसकी पूरी जानकारी नहीं आई है, बाकी जानकारी वगैरह आएगी तो उसके बाद हमें पता चल पाएगा कि इसके अंदर शेयर होल्डर कोटा वगैरह है या नहीं है, और उसके अलावा कौन सा शेयर हमें लेना है उसके बारे में भी जानकारी अभी तक नहीं आई है। तो दोस्तों जो फॉरेन ब्रोकरेज फर्म है CLSA, उसके अनुसार 2022 के अंदर जियो का IPO आ सकता है, मतलब ये शेयर मार्केट के अंदर 2022 के अंदर लिस्ट हो सकता है। और दोस्तों उसके अलावा IPO लाने के बाद इसकी जो वैल्यूएशंस है करीबन 100 अरब डॉलर के आसपास की हो जाएगी, मतलब लगभग इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करें तो 60.40 लाख करोड़ रुपए की इसकी वैल्यूएशंस हो जाएगी लिस्ट होने के बाद। और दोस्तों Reliance Jio लिस्ट हो जाता है तो लगभग इंडिया की टॉप 5 कंपनीज के अंदर भी ये शामिल हो सकता है। मतलब इतना जबरदस्त ये IPO हो सकता है, क्योंकि एलआईसी के बाद मुझे लगता है दूसरा सबसे बड़ा जो IPO होगा Reliance Jio का IPO. और इस IPO की जो साइज है वो भी काफी बड़ी होने वाली है। और ये एलआईसी के बाद अगर दूसरा सबसे बड़ा IPO होता है तो मुझे लगता है 20,000 करोड़ या उससे ऊपर का ये IPO आ सकता है। और दोस्तों मुकेश अंबानी की जो जियो है उसके अंदर ये अपनी 33% की हिस्सेदारी बेच चुके हैं। अभी इनके पास जो हिस्सेदारी है लगभग 67% की, और 33% के अंदर जिसके अंदर 10% इन्होंने Facebook को दी है, 8% दी है गूगल को, और भी दूसरी कंपनियां हैं उनको कुल मिला के 33% की हिस्सेदारी दी है। इसके अंदर इन्होंने 2022 के अंदर लगभग एक पॉइंट बावन लाख करोड़ रुपए जुटाए थे, मतलब जो 33% की हिस्सेदारी बेची थी उसके अंदर एक पॉइंट बावन लाख करोड़ रुपए जुटाए थे। तो दोस्तों 2022 के अंदर 5G spectrum है उसकी भी नीलामी होगी, और इसके अलावा जियो का IPO भी आ सकता है। और दोस्तों जियो टेलीकॉम सेक्टर के अंदर बहुत ही जबरदस्त और जानी मानी कंपनी है और अभी अपने मार्केट के अंदर लीडर है ये कंपनी। और दोस्तों अक्टूबर 2021 तक इसके कस्टमर बेस की बात करें तो इसके पास लगभग अभी जो कस्टमर है एक्टिव कस्टमर्स 42 करोड़ के आसपास। ये अक्टूबर 2021 तक इसके कस्टमर है 42 करोड़, और अभी मुझे लगता है जनवरी 2022 तक इसके कस्टमर और ज्यादा बढ़ गए होंगे। तो दोस्तों Reliance Jio जो है इंडिया का काफी जबरदस्त हिस्सा कवर करके बैठी है, ये इसके लिए बहुत अच्छी बात है। और ये टेलीकॉम सेक्टर के अंदर अभी मार्केट लीडर है। तो दोस्तों मुझे लगता है इसका IPO जब भी आएगा तो इसकी डिमांड बहुत जबरदस्त रहने वाली है। ये हमें लिस्टिंग गेंस भी बहुत जबरदस्त देगा, उसके अलावा लॉन्ग टर्म के लिए भी हमारे लिए बहुत अच्छा साबित हो सकता है। और दोस्तों बाकी इसके ऊपर पूरी जब जानकारी आती है, मतलब इसकी डेट्स वगैरह कब आएगी, कब ये लॉन्च होगा, तो इसकी पूरी अगर जानकारी आती है तब भी मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर करूंगा। तब तक के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। दोस्तों ऐसे और भी जानकारी रिलेटेड वीडियोस हमारे चैनल पर आपको मिलते रहेंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस के अंदर।